Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel and आप में से बहुत से लोग जो new हैं मेरी चैनल पे फर्स ताइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं kindly take a moment to subscribe the channel deviant behavior की बात करते हुए जब हम ये कहते हैं कि deviance का मतलब होता है when you violate the norms of the society यहनी society ने जो rules बनाए हैं, जो rules of behavior बनाए हैं, जो conduct of behavior है जब आप उसको violate करते हैं और फिर आपे sanctions लगते हैं, आपको social disapproval face करना पड़ता है और different problems face करने पड़ते हैं, इसके इलावा आपको punishments मिल रहे होती हैं तो ये behavior, deviant behavior कहलाता है और इसको violate करने वाले deviant कहलाते हैं और ये phenomena deviance कहलाता है इससे पहले मैं deviance का introduction detail में दे चुकी हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो criminology and deviant behavior की playlist में सबसे पहले introduction को ज़रूर विजिट कीजिए इस video is related to drugs and drug addiction as a deviant behavior आपके mind में जब भी किसी ऐसे इसे इनसान का concept आए especially if I talk about with reference to the Pakistani society आपके mind में अगर किसी ऐसे बंदे का नाम आए जो के नशा करता है जो के drugs यूज करता है और illegal drugs यूज करता है तो आप उसे कैसा conceptualize करेंगे सबसे पहले तो आप अजीब से weird faces बनाएंगे अगर पुलीस उसको देखेगी तो पकड़ के जेल में डाल देगी उसको कोई पसंद नहीं करेगा हम मेंसे कोई भी उसके साथ रहना उसकी company में रहना उससे बात करना पसंद नहीं करेगा Why? Because drug addiction or drug usage is referred to as violation of a norm हमारे माश्रे में ये चीज़ allowed नहीं है कि आप नशा करें एक तो drugs वो हैं जो के legal drugs होते हैं जो के बिमारियों के इलाज के लिए medicines वगएरा इस्तमाल होती है एक drugs वो होते हैं जो लोग heroin और cocaine और different drugs यूज़ कर रहे होते हैं different reasons की वज़ा से और addicted हो जाते हैं और जब drugs का इस्तमाल करते हैं तो फिर वो अपने आस पास के environment और surrounding से unconscious हो जाते हैं unaware हो जाते हैं उनको किसी चीज़ का होश नहीं रहता है उनका nervous system बिल्कुल alter होके काम करना start कर देता है तो जाहर है कोई ऐसी चीज़ जो के आपको होश में न रखे आपका होश गवा दे आपको अनवेर्ड हो जाएं और नशे में जाके आप और different चीज़ें आप चोड़ी करें अगर आप driving करेंगे तो आप accidents करेंगे आप rape की तरफ जाएंगे different चीज़ें तो इसलिए drug को as a violent behavior as a deviant behavior consider किया जाता है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि drug और deviant behavior या deviant का आपस में क्या relation है सबसे पहले ऐसी बात नहीं है कि जो legal drugs होते हैं वो उनका कोई नुकसान नहीं होता और illegal drugs का नुकसान होता है मतलब एक माश्वे ने एक society ने अगर कुछ drugs को कहा है कि ये legal है और कुछ को कहा है कि illegal है तो जो legal वाले है इसका मतलब उनका नुकसान नहीं है ऐसा नहीं है जैसे अगर आप यूएस के मिसाल ले तो वहाँ पे जादा डेट्स जो है वो लीगल द्रॉक्स की वज़ा से होती है जैसे वहाँ पे उनकी एक इवेंट होता है कि जब आप 21 सार के होते हैं तो फिर आप 21 आउंचिस लेते हैं तो आप 21 साफ़ा अगर आप उस चीज़ को इस्तमाल कर रहे हैं तो इसकी वज़ा से काफी सारी एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें एक बच्चा जो कि कॉलिज का स्टुडेंट हो गई थी इसके लावा और बहुत सारे इवेंट्स हैं जहां पे सड़न डैट्स हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि लीगल ड्रॉक्स है जिनको लोग ब्री क्रियेशन के लिए सैरेमिनीज वगारा में इस्तमाल करें उनका कोई नुकसान नहीं है नुकसान उनका भी होता है लेकिन लीगल और इलीगल ड्रॉक्स की डेफिनेशन फिक्स नहीं है क्यों क्योंके टाइम पर डूसरा चाय से निया हे नहीं फाल में फ्नेवारे। उसने हैं चाहतके हैं, वांगा फ्नेवारे। जमक्राइड पकलिए चाहतके हैं गडिता फोलाइब आधिक्शन है, आधिकन्षिकल्ण। इसना धान ही तरहिए क्थीकी नहीं हिर। इसलिए हम यह नहीं कह सकते हैं कि legal और illegal drugs की definition कोई भी fixed है अगर classification की बात करें तो drugs जो है basically तीन different categories में divide होते हैं और यह आपके central nervous system को influence करते हैं First है stimulants Stimulants वो drugs होते हैं जो के आपके nervous system की activity को increase कर देते हैं और आपकी tiredness को यानि ठकान को कम कर देते हैं जैसे के cocaine और caffeine अक्सर ऐसा होता है कुछ लोगों को जड़ा सी थकन होगी फॉरण से कहते हैं चाहे लादो coffee लादो यह एक trend बन गया कि आप आफिस तहाए हैं आप ठक गए और आप कहते हैं काफी लियाओ चाहे लियाओ वाई इसमें जो caffeine होता है वो आप लोगों की जो nervous system की activity है उसको sharp कर देता है और आपके ठकान को कम कर देता है तो आप उसे use कर रहे होते हैं अराम मिलता है किसी tension से या pain वगएरा से जैसे कि heroin और morphine वगएरा अकसर लोग कोई सदमा मिल गया कोई दुख मिल गया और उस दुख को भुलाने के लिए नशा स्टार्ट कर देता है तो वो नशा basically आपके pain को relief दे रहा होता है होता क्या है कि आपका nervous system जिस भी tension के बारे मे सोच रहा है जिस भी पर जो भी परिशानी है जिब आप वो नशा करते हैं तो वो परिशानी आपकी कम नहीं होती है basically आपकी nervous system की जो activity है उसको वो reduce कर देता है तो आपको relief फील होता है थर्ड टाइप के जो drugs हैं वो हैं hallucinogen and they disrupt the function of the nervous system example LSD यह आपके nervous system के function को ही disrupt कर देते हैं तो फिर आप सोचें जब आपका function disrupt हो जाएगा जब आपका दिमाग काम नहीं कर रहा होगा तो फिर आप violent behavior में भी involved होंगे फिर आप driving करते होगे accidents भी करेंगे फिर आप rapes भी करेंग और यह जो जर्म होते हैं यह जो violent behavior है यह criminal behavior है यह basically drug addiction की बज़ा से हो रहा है यह drug लेने की वज़ा से हो रहा है और यह deviant behavior है so in that way you can relate drug and deviance अब बात करेंगे कि drugs किस तरह से individuals को influence करते हैं तो drugs की influence में different factors involved हैं जैसे आप कितना dosage ले रहे हैं वो कितना pure है mixing of drugs उनका method of administration and strength of habit आप कितने habitual हैं तो यह तमाम चीजें यह तमाम factors involved होते हैं कि यह जो drugs हैं वो individuals को कितना influence करेंगे अब कुछ drugs की बात कर लेते हैं जिससे marijuana की अगर बात करें तो पहले के जमाने में marijuana use जो था वो considered it was considered as holy and more recently US के अंदर positive और negative marijuana के बारे में बात की जारी होती है critics कहते हैं कि marijuana जो है it is linked with use of other drugs अगर आप marijuana को use करते हैं तो critics कहते हैं कि इनका नुकसान ही नुकसान है क्योंकि अगर आपने marijuana लिया तो फिर आप और drugs की चरफ भी जाएंगे और आप जर्म भी करेंगे और आप violence भी करेंगे तो यहां पर आप marijuana जो drug है इसको भी deviance के साथ relate कर सकते हैं दूसरे points यह कहते हैं कि marijuana के medical benefits भी है तो marijuana के दो साइड़ बाते हो रही होती है कि इसका नुकसान भी है यानि it basically leads to deviant behavior और इसके medical साइड़े भी है heroine के अगर बात करें so it was first produced in 1898 from opium और heroine के offer होने का जो main reason है वो यह जैसे आपने start में जब discuss किया है classification of drugs तो इसमें आपने heroine को second वाले point में discuss किया यानि heroine एक depressant है और जाहर है वो लोग जो के depressed होता है जिनको जिनको जिन्दगी में किसी भी किसम के कोई परेशानी आती है तो फिर वो इस drug को use करते है ताकि उस परेशानी से relief हासिल कर सकें बेशक वक्ती दोर पर ही कर सकें अब discomfort का जो risk है यहाँ पर sickness वगेरा यहा आप उसको दूर कर सकें कोकेन की अगर बात करें सो further details इसमें दी हुई है और 20 सेंचरी से पहले कोकेन बहुत popular था और socially acceptable था अब जैसे स्टार्ट में बात की थी कि इन ड्रक्स का legal और illegal drugs की definition clear नहीं है उसके पीछे reason यही था कि देखें कोकेन की आप example लिलने 20 सदी से पहले यह acceptable थी और आज यह acceptable नहीं है क्यों कि जब research होती है तो पता चलता है कि इनके नुकसानात है तो यह different से सारे drugs हैं इनको देख लीटिएगा अगर drugs और HIV की बात करें HIV AIDS आपको पता है एक बिमारी है AIDS drug addicts के अंदर बहुत common होती है जो लोग नशा करते हैं उनमें AIDS होने के खत जूठा strange इस्तमाल करते हैं used strange इस्तमाल करते हैं तो जाहर है AIDS कैसे होता है blood transmission के तुरू होता है इस तरह के used strange इस्तमाल करने से होता है तो जब आप strangers वगएरा use करेंगे तो obviously आप में AIDS के spread होने का खतरा जादा हो जाएगा और बाकी इसमें मज़ीड details भी हैं इसको आप to be able to buy drugs they commit different types of crimes इस बहुत important point है किसी भी चीज़ की need अगर आपकी body को महसूस होती है तो आप उस need को पूरा करने की हर तरह से कोशिश करते हैं और उस need में से एक need drug की होती है जो के drug addict को होती है या एक इनसान है जो के drug addict है नशे का आदी है और उसको नशा नहीं मिल रहा है त जब उसके पास सही जराय नहीं होते तो फिर वो गलत जराय समाल करेगा फिर वो चोरियां करेगा डाके डालेगा और different किसम के crimes करेगा किसी का mobile snatch कर लेगा क्यूंकि जो drug addict हो चुके होते हैं उनकी body में से जब उनको drug नहीं मिलता तो they feel like उनकी body से उनकी रूह निकल रही है उनकी soul निकल रही है उनको drug चाहिए होता है और वो ही उनको relief देता है तो इस need को पूरा करने के लिए फिर वो हर हद तक जाते हैं ताकि उनके हाथ में इसी तरह पैसा आ जाए क्यूंकि उनको पिर सही गलत नजर नहीं आ रहा होता उनको सिर्फ अपनी need नजर आ रही होती ह है the need of drug तो drug abuse की तरफ जाने के लिए मजीद drug को use करने के लिए crimes को commit करते हैं criminals and drug users share one common thing that thing being a tendency to commit deviance general deviance syndrome यह जो criminals और drug users है इनमें एक चीज़ कमन होती है कि यह दोनों ही गलत रस्ते की तरफ जाते हैं दोनों ही commit करते हैं deviance को criminal भी क्या करता है जर्म करता है deviance करता है और drug user भी क्या करता है जब उसकी basically उसकी need पूरी नहीं हो डी तो obviously उसको पूरा करने के लिए वो crime करता है इसके इलावा नशे में आकर बहुत सारे rapists फकरे जाते हैं और पता चलता है कि जी नशे में थे नशे में कर दिया आपने किसी के life spoil कर दी आपने deviance की तरफ तो आप चले गए ना बेशक आप नशे में तो तो drug addiction leads to deviance तो यह हमारा main focus था main point था अब थियूरी की बात कर लेते हैं एक थियूरी है यहाँ पर आड़ की है economic deprivation theory यह थियूरी कहती है that taking drugs provide a feeling of being important and drugs allow and escape from harsh reality drugs are easily available in the community and they provide a structure to live for to lives of these individuals देखें यह थियूरी drug addiction को या drug use को favor कर रही है किस तरह से यह theory कह दी है कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी जिन्दगी में suddenly कोई problem सा आ जाते हैं जाहरा जब suddenly problem आएगा तो लोग society की तरफ भी जा रहे होते हैं society की तरफ जाने के पजाए वो लोग अपने दुख को अपने गम को बुलाने के लिए कम करने के लिए नशा करना स्टार्ट कर देते हैं तो basically इस थियोरी के मताबिक जो ड्रग एडिक्शन है वो लोगों को अपनी जिन्दगी के मुश्किल हालात और हाश रियालिटी से निकलने के लिए निमटने के लिए एक जरिया बनता है जब इस तरह के तकलीव में मुलविस लोग इस तरह का ड्रग एडिक्शन करते हैं ड्रग लेते हैं तो वो अपने गम को टेम्टरारिली भूल जाते हैं और अपनी लाइफ की हाश रियालिटी से दूर चले जाते हैं मेंटली उनको सुकून मिल जाता है तो यह थियूरी ड्रग बहीवियर को इस तरह से एक्स्प्लेइन करती है यह थियूरी कहती है एडिक्शन डिवाइलप्स वन इंडिविजुल डिस्कावर्स और कॉंक्लूर्स जैस् विड्रॉवल सिंटम्स कैन बी रिलीव बाइटेकिंग दी ड्रग यानि इसमें एक तो इनसान ड्रग ले रहा है फिर ड्रग जब छोड़ने की बात सोचेगा तो वो और ड्रग लेगा तो आप ड्रग एडिक्शन से भाग नहीं सकते हैं अगर आपने एक ड्रग लिया जिसे अगर चाय की मिसाल ने कुछ लोग होते हैं एक कप चाय पी डो कप पी कुछ लोग होते हैं दिन में पानचे कप इवन आप उनको और उफर करेंगे तो वो और पीएंगे बजा किया है कि आपने ब्रेइन को कैफेन की आद़ट डाल दी है अब आप उनको दिन में 5-6 कप कॉफी पिलाएं, doesn't matter, उनकी नीद बरती जाएगी Similarly, drug addiction भी ऐसा ही है, कि आप एक drug को यूज़ करते हैं और उसको छोडने के लिए भी आपको drug की ही जरुवत परती है तो आप निकल नहीं सकते हैं फिर drug behavior से Social and psychological factors underlying drug use अच्छा, ऐसे कौन कौन से factors हैं, जो कि social है या psychological है या इनसान के अपने या फिर master की factors हैं, जो कि drug use के पीछे है First of all, one of both of the parents are drug users Researchers कहती है, जिनके माबाप, जिन बच्चों के माबाप नशा करते हैं, drug use करते हैं तो उनके बच्चों में नशा करने के chances ज़्यादा होते हैं Even researchers ये भी कहती हैं कि अगर उस बच्चों के माबाप, for example, मर जाते हैं जो drug use करते हैं और उस बच्चे को कोई और adopt कर लेता है, वो ही उसको बालता पोस्ता है फिर भी क्योंके उसके नशे में वो drug शाविल होता है, तो उसमें drug addiction के chances ज़्यादा होते हैं Second है lack of attachment with family teachers and peers वो बच्चे जिन पे ना तो family का रुझान है, ना उनके कोई दोस्त हैं, ना उनके teachers उनसे attached हैं वो खुद को अकेला फील करते हैं और डिलीव दिलवाने के लिए भी वो drug की तरफ चले जाते हैं Easy availability of drugs, सबसे important चीज़ है जब हमने introduction of deviance share किया था, बात की थी उस पे तो हमने देखा था कि social control, basically लोगों के रवीयों को, उनके behavior को control करता है So, जिस माशे के अंदर drugs जितने easily available होंगे उनके लोगों में drug addiction का chance उतना ही जादा होगा Having friends who use drugs, man is known by the company he keeps, peer pressure अगर एक group है जिसमें दोस नशा करते हैं और एक बचा नहीं करता तो वो भी ultimately, unconsciously नशा करना स्टार्ट कर देगा अक्सर ऐसा होता है, boys group में बैठें में smoking कर जाएं एक नहीं कर रहा है, उसको भी करेंगे आप भी करो जरूर करो, एक try करो, वो try करते करते addict हो जाएगा chain smoker बन जाएगा Then having low self-esteem, जिन लोगों को लगता है कि उनकी self-esteem बहुत low है उनकी कोई respect नहीं है, self-respect नहीं है, वो भी नशे की तरफ जाते है Feeling of hopelessness, जो खुद को नाउमीद महसूस करते हैं कि हमारी life में कोई उमीद नहीं है, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा तो वो भी drug addiction की तरफ जाते है Rejection, जो लोग बार बार reject होते रहते हैं Rejection फील करते हैं, चाहे वो जौब हो या किसी और वे में हो, वो भी drug addiction की तरफ जाते हैं Individuals with violent tendencies usually opt from heroin, whereas depressed and gloomy individuals usually go for cocaine और जिन में violent behavior होता है, वो भी इस सब चीजों की तरफ जाते हैं उचको comfort फील करवाने के लिए अब अगर आप गौर करें, तो यहां पे आपको नज़र आ रहा है कि बहुत से social और psychological centers हैं जिनकी वज़ा से लोग मजबूर हो जाते हैं drug behavior को adopt करने के लिए सवाल पैदा होता है कि क्या drugs को legalized करना चाहिए क्योंकि बहुत सारे societies हैं जहां पे drugs legal है but they are still harmful लेकिन they are legal so क्या drugs को legalized होना चाहिए the first point here is legalize drugs and then use the drug money for fighting drug addiction legalization of drugs will significantly increase the number of drug users in society and reduce or solve problems that are causing drug addiction and legalize small number of drugs and allow people over 18 to buy जो यहां पे solutions बताए गए हैं आप अपने solutions को जरूर मुझसे feedback share कीचे का comment section में these points say that drugs को legalized नहीं होना चाहिए क्योंकि लोग पहले तो फिर legalized drugs को खरीटते हैं addiction हो जाती है तो फिर उस addiction से निकलने के लिए पैसा करच करते हैं तो यही पैसा आप healthcare system पे या किसी अच्छी जगावे भी इस्तमाल कर सकते हैं और drugs legalized हैं भी तो फिर उन लोगों के लिए होने चाहिए हैं जो के 18 से अबव हैं according to these points अब बात करेंगे addiction to legal drugs जो legal drugs हैं उनकी addiction किस तरह से होती हैं जाली चीज लीगल ड्रक्स असानी से अवेलिबल होते हैं जाए रहे वो लीगल हैं तो लोग अरांस उनको अवेल कर लेते हैं लोग यह भी समझते हैं कि यह safe है क्योंके लोगों का mindset है कि एक चीज जिस पे पाबंदी नहीं लगाई वी इसका मतलब वो safe है pharmaceuticals have influenced doctors to prescribe and individuals to buy their products pharmaceuticals, doctors, इन सब जो high powered लोग है न यहां पे आप conflict को आइड कर सकते हैं कि जो लोग power में हैं वो इस behavior को खुद ही promote करते हैं क्योंके पता है pharmaceuticals को भी पैसा मिलेगा जब दवाईयां बिकेंगी doctors को इस तरह पैसा मिलेगा कि जब addiction हो जाएगी एक दवाई की तो मरीज बार बार आएगा तो उसके पास भी पैसा आता रहेगा तो इस तरह से legal drugs की लोगों को addiction हो जाती है इस वीडियो में हमने discuss किया कि drugs क्या होते हैं कौन कौन से होते हैं और उनका किस तरह से origin हुआ किस तरह से इस्तमाल हुआ और साथ ही साथ drug addiction का और deviance का आपस में क्या तालुक है मुझे अमीद है कि आपको ये वीडियो समझ आई होगी kindly stay connected and मुझे दौन में याद रखेगा मजीद वीडियो के लिए मेरे साथ connected रहेगे support कीजिये thank you so much take care have a good